हेलो एंड welcome दोस्तों, एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel defence point पर। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आप लोगों के लिए लेकर के आए हैं Indian Coast Guard Navik GD और DB Exam की तैयारी के लिए एक प्रैक्टिस सेट। दोस्तों हमारा आज का ये जो प्रैक्टिस सेट है इसमें आप लोगों को इंग्लिश, रीजनिंग, जीके और साइंस के क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे। तो शुरू करते हैं हमारा आज का ये वीडियो। दोस्तों इससे पहले कि हम वीडियो शुरू करें, अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसको सब्सक्राइब जरूर से कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आपको हमारे द्वारा दिए जाने वाले सभी लेटेस्ट अपडेट्स मिलते रहे। तो देखिए आज के वीडियो का पहला प्रश्न। तो फर्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित प्रश्नों में से दिए गए विकल्पों में से विषम शब्द को चुनिए। तो आपको जो है नीचे दिए गए ऑप्शंस में से देखकर विषम शब्द का चुनाव करना है। तो देखिए आपको ऑप्शन दिए गए हैं सूर्य, पृथ्वी, बृहस्पति और बुध। तो देखिए इसमें से जो है वो सूर्य विषम शब्द हो जाएगा। क्यों? क्योंकि पृथ्वी, बृहस्पति और बुध ये तीनों ग्रह हैं जो कि सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाते हैं। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए सूर्य। आइए देखते हैं अगला प्रश्न। तो अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित प्रश्नों में दिए गए विकल्पों में से विषम संख्या युग्म का चुनाव कीजिए। तो आपको जो है यहाँ पर विषम संख्या युग्म का चुनाव करना है। तो यहाँ पर जो है वो दस का संबंध तीस से बताया गया है, ठीक इस प्रकार ग्यारह का संबंध तैंतीस से और पचास का संबंध डेढ़ सौ से बताया गया है और तेरह का संबंध सैंतीस से बताया गया है। तो इसमें से जो है विषम संख्या युग्म तेरह और सैंतीस वाला हो जाएगा। क्यों? क्योंकि देखिए बाकी सबको जब हम तीन से गुणा करते हैं, दस को तीन से गुणा करते हैं तो तैंतीस आ जाता है। ठीक इसी प्रकार ग्यारह को अगर तीन से गुणा करते हैं तो तैंतीस और पचास को अगर हम तीन से गुणा करते हैं तो डेढ़ सौ आ जाता है। लेकिन अगर हम तेरह को तीन से गुणा करते हैं तो सैंतीस नहीं आता है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, तेरह का संबंध सैंतीस से। देखिए अगला प्रश्न है कि कंघी का संबंध जिस प्रकार बालों से है, ठीक इसी प्रकार जूते का संबंध किससे होगा? तो देखिए आपको ऑप्शन दिए गए हैं हाथ, पैर, काला और चमड़ा। तो देखिए कंघी जो होती है जिससे हम बाल झाड़ते हैं, ठीक इसी प्रकार जूते जो होते हैं उनको हम पैरों में पहनते हैं। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी पैर। देखिए अगला प्रश्न है कि लोहा जिस प्रकार एक धातु है, ठीक इसी प्रकार ऑक्सीजन क्या है? ठीक है, तो आपको ऑप्शन दिए गए हैं श्वसन, option number B gas, option number C बिना गंध और ऑप्शन नंबर डी जीवित। तो जैसा कि हम सभी जानते हैं कि लोहा जिस प्रकार एक धातु है, ठीक उसी प्रकार ऑक्सीजन जो है वो एक गैस है। ठीक है, तो इसी प्रकार इसका करेक्ट आंसर होगा option number B gas. I hope आपको समझ आ रहा होगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न। तो अगला प्रश्न है कि जिस प्रकार तेरह का संबंध सत्ताईस से है, ठीक इसी प्रकार इकतीस का संबंध किससे होगा? ठीक है, तो देखिए तेरह का संबंध सत्ताईस से किस प्रकार है। ठीक है, तो अगर हम तेरह को दो से गुणा करके एक जोड़ दें उसमें तो क्या आता है सत्ताईस। ठीक है, तेरह दूने छब्बीस प्लस एक सत्ताईस। ठीक इसी प्रकार अगर हम इकतीस को दो से गुणा करें और उसमें एक जोड़ दें तो क्या आएगा तिरसठ। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए सिक्सटी थ्री।
देखिए अगला प्रश्न है कि एक विशिष्ट कोड भाषा में पी ए एल एम को क्यू सी ओ क्यू से लिखा जाता है, तो ठीक इसी प्रकार कोड भाषा में एस टी ई एम को किस प्रकार से लिखा जाएगा। दोस्तों इस टाइप का क्वेश्चन जो है आप लोगों के एग्जाम में कोडिंग डिकोडिंग से बनता है और काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है, क्योंकि अक्सर जो है वो कोडिंग डिकोडिंग के चैप्टर से आप लोगों के एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है। तो देखिए पाम्स को लिखा जाता है क्यू सी ओ क्यू, ठीक है। तो देखिए किस प्रकार लिखा गया है, पी, ठीक है, तो पी का अगला वर्ड आता है क्यू, ठीक है, तो एक वर्ड बढ़ा दिया गया है, ठीक है। इसी प्रकार ए के बाद में दो वर्ड बढ़ा के लिखा गया है सी, ठीक है, और एल के तीन वर्ड बढ़ा के लिखा गया है ओ, और एम के चार वर्ड बढ़ा करके लिखा गया है क्यू, ठीक है। तो ठीक इसी प्रकार आपको स्टेम में करना है। तो अगर हम स्टेम में ऐसे करेंगे तो देखिए एस टी ई एम को अगर हम लिखेंगे तो किस प्रकार लिखा जाएगा, एस का अगला वर्ड आएगा टी, टी का दो अक्षर बढ़ाएंगे तो आएगा हमारा वी, उसके बाद में ई को हम बढ़ा के लिखेंगे तो एच, और एम को लिखेंगे तो क्यू। तो देखिए T V H Q, option number A जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। देखिए अगला प्रश्न है कि भारत का राष्ट्रीय आदर्श वाक्य क्या है। दोस्तों इस प्रकार के प्रश्नों में जो है अक्सर हम गलती कर बैठते हैं, तो इसको ध्यान से देखिएगा। तो भारत का जो राष्ट्रीय आदर्श वाक्य है वो है सत्यमेव जयते, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए सत्यमेव जयते। अगला प्रश्न है कि ही वाज डैश क्राइंग, ठीक है, तो इसमें आपको जो है वो राइट ऑप्शन चूज करना है कि क्या आएगा। तो देखिए इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा ऑन द पॉइंट ऑफ, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, he was on the point of crying, ठीक है, यानी कि वो रोने की कगार पर है। देखिए अगला प्रश्न है कि ground military operation with a practice purpose is called, इसमें जो है आपको वन वर्ड सब्सटीट्यूशन बताना है। तो देखिए ground military operation with with a set purpose is called campaign, ठीक है, इसको जो है वो कंपेन बोला जाता है। तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी कंपेन। अगला प्रश्न है कि a person who lives next door is called, ठीक है, तो a person who lives next door to called वो होता है नेबर। हमारे जो पड़ोसी होते हैं जो आसपास में रहते हैं उनको जो है बोला जाता है a person who lives next door is called, ठीक है, तो नेबर। अगला प्रश्न है कि he did not eat his dash dessert, तो देखिए he did not eat his dash portion dessert, ठीक है, तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए पोर्शन, यानी कि उसने अपने हिस्से का खाना नहीं खाया। अगला प्रश्न है कि what dash you doing tonight, तो व्हाट के साथ आर आता है, तो what are you doing tonight, ठीक है, तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए आर।
अगला प्रश्न है कि विकास का सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया था? तो विकास का सिद्धांत जो है वो डार्विन के द्वारा दिया गया था, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर होगा option number A Darwin, sorry D, option number D Darwin. विकास का सिद्धांत जो है वो डार्विन के द्वारा दिया गया था, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। देखिए अगला प्रश्न क्या है कि स्टेथोस्कोप का आविष्कार किसने किया था? स्टेथोस्कोप क्या होता है? जो डॉक्टर जो है जिसको हमारे सीने पर लगा करके जो है धड़कन सुनते हैं उसको स्टेथोस्कोप कहा जाता है, ठीक है। तो स्टेथोस्कोप का आविष्कार जो है वो लेनेक के द्वारा किया गया था, तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी लेनेक। अगला प्रश्न है कि वंशागति के नियमों को अध्ययन को क्या कहा जाता है? तो वंशागति के जो नियम होते हैं उनके अध्ययन को जो है वो अनुवांशिकी कहा जाता है, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी अनुवांशिकी। और अनुवांशिकी के पितामह का भी क्वेश्चन पूछा जाता है कि अनुवांशिकी के पितामह किसको कहा जाता है? तो ग्रेगर जॉन मेंडल को जो है अनुवांशिकी का पिता कहा जाता है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी अनुवांशिकी। देखिए अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किस खेल में गेंद का इस्तेमाल नहीं किया जाता है? ठीक है, यानी कि इनमें से कौन सा खेल है जिसमें गेंद का इस्तेमाल नहीं होता है? तो आपको ऑप्शन दिए गए हैं फुटबॉल, क्रिकेट, बैडमिंटन या टेनिस। तो देखिए फुटबॉल, क्रिकेट और टेनिस, इनमें से जो है वो सभी खेलों में गेंद का इस्तेमाल होता है, चाहे वो छोटी हो या बड़ी हो। लेकिन बैडमिंटन जो खेल होता है उसमें गेंद का इस्तेमाल नहीं किया जाता है, उसमें कोक का इस्तेमाल किया जाता है। तो इस प्रकार इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी बैडमिंटन। देखिए अगला प्रश्न है कि इनमें से क्या एक टीम आयोजन नहीं है, यानी कि इनमें से कौन सा खेल जो है वो एक टीम में नहीं खेला जाता है। तो देखिए ऑप्शन है आपके वॉलीबॉल, कबड्डी, शतरंज या फिर फुटबॉल। तो देखिए शतरंज जो खेल होता है, चेस जिसको हम बोलते हैं या फिर इंग्लिश में, तो शतरंज जो होता है उसको एक टीम आयोजन नहीं बोला जाता है, ठीक है, उसको एक सिंगल सिंगल प्लेयर ही खेलते हैं। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी शतरंज। अगला प्रश्न है कि guilty man of Indian partition पुस्तक किसने लिखी है? तो guilty man of Indian partition पुस्तक जो है वो डॉक्टर राम मनोहर लोहिया के द्वारा लिखी गई है। तो इसका करेक्ट आंसर होगा option number B doctor Ram Manohar Lohia, जिन्होंने लिखी है guilty man of Indian partition पुस्तक। दोस्तों ये जो प्रश्न है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, काफ़ी बार एग्जाम्स में पूछा जा, जा चुका है, तो ये जो है आप लोगों के लिए भी इंपॉर्टेंट हो जाता है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न। तो अगला प्रश्न है कि 1878 का वर्नाकुलर प्रेस एक्ट किसने रद्द किया था? तो 1878 का जो वर्नाकुलर प्रेस एक्ट है वो लॉर्ड रिपन के द्वारा रद्द किया गया था, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर होगा option number A Lord Ripon, जिन्होंने 1878 का वर्नाकुलर प्रेस एक्ट रद्द किया था। देखिए आज के इस वीडियो का आखिरी क्वेश्चन है कि भारत का राष्ट्रीय पंचांग किस संवत पर आधारित है? तो भारत का जो राष्ट्रीय पंचांग है वो हमारे शक संवत पर आधारित होता है, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए सी शक संवत, ठीक है।
दोस्तों आई होप आपको सारे प्रश्न समझ आ गए होंगे। तो इस वीडियो को लाइक जरूर से कर देना और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसको सब्सक्राइब जरूर से कर लीजिएगा। अगर आप लोगों को इन प्रश्नों की पीडीएफ चाहिए तो आप लोग जो है हमारे Telegram चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं, जिसकी लिंक आप लोगों को नीचे Description में दी गई है। इसके अलावा अगर आप लोग Indian Coast Guard Navik GD और DB Exam की तैयारी कर रहे हैं तो आप हमारी website defence point prep dot com के माध्यम से फ्री ऑनलाइन मॉक टेस्ट दे सकते हैं, जिसकी भी लिंक आपको नीचे Description में दी गई है। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।